हेलो दोस्तों, Motivational Tales में आपका स्वागत है। आज की कहानी का टॉपिक है मूल्य से परे। भारत विभाजन से पहले की बात है। एक शहर में गरीब बच्चों के लिए स्कूल बनाने के लिए जोर शोर से धन संग्रह अभियान चल रहा था। एक दिन संग्रह समिति के सदस्य नगर के जाने माने समाज सेवी जगदीश मेहता जी के पास पहुँचे। उन्होंने मेहता जी को बताया कि जो व्यक्ति इस कार्य के लिए दस हजार रुपये का दान करेगा, उसके नाम वाले संगमरमर की पट्टी स्कूल में लगाई जाएगी। यह सुनकर मेहता जी मन ही मन मुस्कुराए और फिर कुछ सोचते हुए उन्होंने पचास पचास के नोटों की दो गड्डियां समिति सदस्य के सामने रख दी। समिति के कोषाध्यक्ष ने नोट गिने। उसने एक बार नहीं, कई बार नोट गिने, पर हर बार वे नौ हजार नौ सौ ही निकले। कोषाध्यक्ष ने कहा, मेहता जी, पूरे दस हजार नहीं हैं, एक सौ का नोट और दे दीजिए ताकि आपके नाम की संगमरमर की पट्टी। मेहता जी बीच में बोल पड़े, भाई, इसीलिए तो सौ रुपये कम दिए हैं। मैं ये नहीं चाहता कि मेरे द्वारा दिए गए दान का प्रचार हो। यदि प्रचार किया गया तो क्या निर्धन व्यक्ति कुंठित नहीं होंगे? उनमें दान के प्रति प्रेरणा कैसे जागेगी? वे क्यों दान करेंगे? इसी तरह यदि दान के बदले धनी व्यक्ति का प्रचार किया गया तो ऐसे दान का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा। यह सुनकर समिति के सदस्यों के सिर श्रद्धा से मेहता जी के सामने झुक गए। मेहता जी ने गंभीरता से समिति के सदस्यों को देखा और फिर कहा, मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण यह है कि लोगों को इससे लाभ मिले। धन की मात्रा इतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि यह दान देने की संकेत बने और सभी को प्रेरित करे। यह एक प्रेम और सेवा की प्रतिक्रिया होनी चाहिए, जहां हर व्यक्ति, चाहे वह धनी हो या निर्धन, अपने सामर्थ्य और योग्यता के अनुसार योगदान दे सके। सदस्यों के मन में मेहता जी के वचनों ने एक गहरी असर किया। वे सभी सहमत हो गए कि धन का प्रचार नहीं होना चाहिए और दान करने का महत्व महसूस होना चाहिए। समिति के कोषाध्यक्ष ने मुस्कान सहित सर झुकाया और कहा, मेहता जी, आपकी बात सबको गहराई से समझ आ गई। हम आपके विचारों का सम्मान करते हैं और इस स्कूल के नाम पर संगमरमर की पट्टी रखने के बजाय हम यहाँ एक स्मारक स्थापित करेंगे जो दान की प्रेरणा और एकता का प्रतीक होगा। सबने अपने समर्थन और सहयोग का व्यक्तिगत वादा किया और बाकी सदस्यों ने भी इसे स्वीकार किया। दोस्तों, मुख्य बात समझने की यह है कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा दिए गए योगदान का प्रचार नहीं होना चाहिए। इससे हर व्यक्ति किसी भी अपने छोटे बड़े योगदान से हिचकिचाएगा नहीं। दोस्तों, आज की कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इसे like करिए, share करिए, comment करिए और चैनल पर नए हो तो subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for listening.